नमस्कार दोस्तों, मैं प्राची Sanskriti IAS यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बेहद स्वागत करती हूँ। दिल्ली में मानसून का भी स्वागत हो चुका है, गर्मी से थोड़ी राहत मिली है, तो इसी के साथ पढ़ाई को और ज़ोरदार तरीके से शुरू करते हैं। आज की वीडियो जैसा कि आप सभी जानते हैं target prelims current affair based on newspaper के तहत पांच बेहद महत्वपूर्ण टॉपिक्स पर हम चर्चा करते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये टॉपिक हमने न्यूज़पेपर से लिए होते हैं और ये एक डेली करंट अफेयर का वीडियो है जिसको अगर आप फॉलो करते हैं तो आपका डेढ़ साल का करंट अफेयर प्रिपेयर हो जाएगा। आइए एक नज़र डालते हैं कि कौन से पांच टॉपिक इस वीडियो में हम कवर करेंगे। लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 की एक धारा है 62(5। देखिए लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम ये वैसे तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन देखिए अब जो है ल-, जैसे सिनेरियो हमें लगातार न्यूज़ में देखने को मिल रहे हैं उसकी वजह से भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे कल की वीडियो में ही anti-defection law के बारे में हमने बहुत डिटेल से चीज़ें पढ़ी थी, जो कहीं ना कहीं हमारा लोक प्रतिनिधित्व वाला जो अधिनियम है उससे लिंक भी बनाता है, तो इसको पढ़ेंगे। फिर Horn of Africa में चीन का हस्तक्षेप देखिए बढ़ रहा है, तो Horn of Africa मैप भी समझेंगे और चीन अफ्रीका के अंदर किस तरीके से इन्वेस्टमेंट कर रहा है इस पूरे के पूरी चीज़ को हम समझेंगे। फिर देखिए उन्नत हल्के हेलीकॉप्टर एम के थर्ड जो है ये लॉन्च हुए हैं, बेसिकली इनका टेस्ट वगैरह बहुत सक्सेसफुल हुआ है, तो इनके बारे में पढ़ेंगे। टीडीएस देखिए न्यूज़ में था, टैक्स डिडक्शन एट सोर्स जिसको हिंदी में स्रोत पर कर कटौती बोलते हैं, इकोनॉमिक का एक कॉन्सेप्ट है, इसको समझेंगे। और नागर विमानन सुरक्षा ब्यूरो ये एक संस्था है जो न्यूज़ में थी, तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो आइए हमारा पहला टॉपिक स्टार्ट करते हैं। हम क्यों पढ़ रहे हैं RoP Act 1951 की धारा 62(5? क्योंकि देख लिए एक एडिटोरियल आया था अ प्रॉब्लमेटिक प्रोविजन, ठीक है, बहुत ही, अ, आप कह सकते हैं एक एजुकेशनल टाइप का ये एडिटोरियल था, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ भी सकते हैं। इसका जो भी कंटेंट था वो मैंने आपके सामने हिंदी में ला दिया है। तो आइए समझते हैं। देखिए ये वाली जो धारा है ये दरअसल ये कहती है कि जो भी जेल में बंद होगा, चाहे उस पर अपराध साबित हुआ है या नहीं हुआ है, अगर वो जेल में है तो उसको वोट देने का अधिकार नहीं होता है। ठीक है, जैसे मान लीजिए मुझे किसी शक की बिना पर जेल में फ़िलहाल डाल दिया गया, हालांकि ऐसा कभी होना नहीं चाहिए, लेकिन मान लीजिए तो मेरा जो वोट देने का अधिकार है वो मुझसे ले लिया जाएगा। अब ये कह रहा है अ प्रॉब्लमेटिक प्रोविज़न, यानी कि कोई समस्या वाली बात है, वो क्यों है समझते हैं। देखिए मान लीजिए मुझ पर अपराध सिद्ध नहीं हुआ है लेकिन मैं जेल में हूँ और मेरा वोट लेने का अधिकार मुझसे जो है छीन लिया गया है, लेकिन आगे चलकर जो कानून है वो ये पाता है कि मैं अपराधी नहीं थी और मुझे जो है बाइज्जत बरी कर दिया जाता है। तो देखा जाए तो निर्दोष होने के बावजूद मुझसे मेरा एक वोट देने का बेहद महत्वपूर्ण राइट जो है छीन लिया गया था।
वही मान लीजिए किसी पर अपराध साबित हो चुका है लेकिन बेल पर वो बाहर है, देखिए वो अपराधी है लेकिन बेल पर बाहर है, वो देखिए वोट दे सकता है। तो this is a problematic provision, है ना। थोड़ी सी तो चीज़ें, थोड़ा सा लूप होल है कानून में, आप मानकर चलिए कानून की भाषा की वजह से इसका थोड़ा सा दुरुपयोग हो रहा है, ठीक बात है। तो इसी कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा हम समझने की कोशिश करते हैं। कोई भी व्यक्ति किसी भी चुनाव में मतदान नहीं करेगा, ठीक है, यदि वो जेल में बंद है, जैसे कारावास में है, पुलिस की कानूनी हिरासत में है, तो वो भैया वोट नहीं देगा। लेकिन इस उपधारा के प्रावधान लागू नहीं होंगे। कब नहीं होंगे? दो कंडीशन है, अगर उन कंडीशन के तहत आप जेल में हो तो ये प्रावधान आप पर लागू नहीं होता। पहला, यदि व्यक्ति किसी भी कानून के तहत निवारक निरोध के तहत है, डिटेंशन के अगर तहत है, तो भैया वोट देने का रा-, राइट उसके पास होगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, जिसे इस अधिनियम के तहत एक मतदाता के प्रॉक्सी के रूप में मतदान करने के लिए अधिकृत किया गया है। देखिए कई बार क्या होता है कि मेरा वोटिंग का राइट मैं किसी और को दे देती हूँ, या तो मैं कंट्री से बाहर हूँ या फिर मान लीजिए मैं सैन्य, अ, दल में हूँ, तो मैं अपना एक प्रॉक्सी नॉमिनेट कर सकती हूँ जो मेरे बिहाफ पे जाकर वोट देगा। वो जो व्यक्ति होगा वो एक्चुअली जिस टाइम पे प्रॉक्सी के रूप में काम कर रहा होगा तो अपना मत नहीं जाहिर कर रहा होगा, वो मेरा मत बता रहा होगा। तो आप जेल में हैं लेकिन स्टिल अगर आप किसी के प्रॉक्सी के रूप में नॉमिनेटेड, नॉमिनेटेड है, यू कैन वोट, और अगर आप जो है डिटेंशन में हैं तो यू कैन ऑल्सो वोट। तो ये दो एक्सेप्शन आपको याद रखने हैं। और वैसे देखिए अगर आप जेल में हैं तो वोट का अधिकार आपसे ले लिया जाएगा, ठीक है। अब दिक्कत क्या है, सुप्रीम कोर्ट ये कहता है भैया ये जो धारा है इसकी इंटेंशंस बहुत अच्छी हैं। हर बार उन्होंने ये कहा है कि इस, अ, प्रोविज़न का जो उद्देश्य है वो चुनावों की अखंडता को बनाए रखना है। क्यों? क्योंकि ये आपराधिक पृष्ठभूमि वाले, अ, जो व्यक्ति हैं उनको चुनावों से भाग लेने से रोकता है। तो इंटेंशन तो अच्छी है बट कानून की भाषा वैसी है, ऐसा लूप होल एक कानून में है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लमेटिक हो जा रहा है, ठीक है। तो परिणाम स्वरूप जो विचाराधीन कैदी हैं जिन पर अभी विचार किया जा रहा है कि भैया आप क्रिमिनल हो या नहीं हो, ये देखिए भारत में 5 लाख कैदी टोटल अभी है, उनका 75% से अधिक है, यानी कि 75% ऑफ द प्रिजनर्स आर, आप कह सकते हैं कि उनके ऊपर विचार ही किया जा रहा है कि भैया मतलब this is a huge data. इसलिए तो कहा जाता है कि हमारे यहाँ की जो कोर्ट्स वगैरह हैं उन पर काम का लोड ज़्यादा है। बहुत बार, अ, सज़ा आपको मान लीजिए 15 साल की 10 साल की मिलनी थी, बट जेल में आप 15 साल काट चुके हैं, तो इस तरह की समस्या है। तो यहाँ पर ये बताया हुआ है कि भैया वो विचाराधीन कैदी जो 5 लाख का भी 75% है वो मतदान नहीं कर सकते। अब उनमें से कितने निर्दोष हैं कितने दोषी हैं ये टाइम बताएगा। इसके अलावा किसी ने अगर ऋण भी नहीं चुकाया है और वो सिविल मामले के तहत दीवानी जेल में बंद है तो भैया वो भी वोट नहीं दे सकता। जस्ट बिकॉज मैं पे नहीं कर पाई हूँ तो इसकी वजह से मैं जेल में बंद हूँ, तो भी मेरा वोट लेने का राइट जो है मुझसे ले लिया जाता है। जबकि पे ना करना मतलब एक तरीके से मेरा कम से कम फंडामेंटल राइट के तरीके से वोट देने का जो अधिकार है, नॉट, अ, जो मूल अधिकार है, मैं बता रही हूँ कि एक बहुत महत्वपूर्ण राइट जो मेरा वोट देने का है वो मुझसे नहीं छीना जाना चाहिए। तो ये बता रहा है एक व्यक्ति जिसे आपराधिक अपराध के लिए दोषी ठहरा गया है वो जमानत हासिल करने में अगर कामयाब रहा है तो वो मतदान कर सकता है, ठीक है। वहीं एक ऐसा विचाराधीन व्यक्ति जो हो-, निर्दोष हो सकता है, एक ऐसा नागरिक अपराधी भी जो बेसिकली, अ, साबित होने पर पता चल जाए कि भैया, अ, नहीं वो बेसिकली दोषी था, तो उससे अधिकार क्या है ले लिया गया है। तो यहाँ पे उल्टा हो रहा है। रूल क्या होना चाहिए था, क्रिमिनल्स को अपने चुनावों वाली इस प्रणाली से अलग करना ताकि क्लीन इलेक्शन हो, लेकिन हो क्या रहा है, जिसके पास मत होना चाहिए था उससे ले लिया जा रहा है, जो अपराधी है लेकिन बेल पर बाहर है वो वोट दे पा रहा है, ठीक है। तो ये बेसिकली धारा को लेके एक प्रॉब्लमेटिक प्रोविजन की बात कही गई है। इसके अलावा अगर कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें तो जो हमारी धारा 62(5 है और जो हमारा फंडामेंटल राइट हमारा आर्टिकल नंबर 14 है, इनके बीच में टकराव होता है। क्योंकि आर्टिकल नंबर 14 क्या कहता है, कानून के समक्ष समानता होगी, भाई कानून किसी के साथ भेदभाव नहीं करेगा। लेकिन हम यहाँ पे दो कैटेगरी बना दे रहे हैं, एक लोग जो वोट कर सकते हैं, एक लोग जो वोट नहीं कर सकते। तो आर्टिकल 14 में सुप्रीम कोर्ट ने व्याख्या की है, भैया 14 के तहत अगर आप भेदभाव कर रहे हो तो वो लॉजिकल होना चाहिए, जिस उद्देश्य के लिए आप भेदभाव कर रहे हो उस उद्देश्य के साथ उस भेदभाव का एक तर्कपूर्ण संबंध होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर लेखक ये कह रहा है कि आप भेद, आपका उद्देश्य तो है इलेक्शंस को क्लीन बनाना, लेकिन यहाँ पर आपका जो भेदभाव हो रहा है वो उसका इस उद्देश्य के साथ कोई भी तर्क संग, तर्क संगत संबंध नहीं बन पा रहा है, राइट। तो देखिए ये इसका मतलब इन मतभे-, मतभेदों में उस उद्देश्य को जिसे कानून प्राप्त करना चाहता है के साथ तर्कसंगत संबंध होना चाहिए, लेकिन इस कानून का जो कथित उद्देश्य है यानी कि अपराधियों को चुनावी प्रक्रिया से दूर रखने का, उसका भेदभाव के साथ इस तरह का कोई लॉजिकल संबंध नहीं है। तो अब अगर मेंस में आपको लिखना पड़ जाए इसके बारे में तो यू कैन राइट, राइट। और अगर आपका prelims में इससे संबंधित कोई क्वेश्चन आ जाए तो अगर आपकी कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप देखिए प्रश्न को हल कर सकते हैं। क्योंकि एक बात ध्यान रखिएगा, पेपर कितना भी फैक्चुअल आपको दिखाई देता हो, पेपर होता कॉन्सेप्चुअल ज़रूर है, वो फैक्ट्स भी कॉन्सेप्ट्स के ऊपर ही टिके होते हैं। ठीक बात है, इसका पढ़ाई में ध्यान रखिएगा। अब हम इस पर एक प्रश्न पर विचार कर लेते हैं, ठीक है। क्या कह रहा है भैया, लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 की जो धारा 62(5 है इसके बारे में कुछ कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है। कोई भी व्यक्ति जिसका नाम किसी निर्वाचन क्षेत्र की निर्वाचक नामावली में तत्समय, तत्समय मतलब उस टाइम प्रविष्ट नहीं है, उसकी एंट्री नहीं है, वो निर्वाचन क्षेत्र में मत देने का अधिक हकदार नहीं होगा।
भैया आप जेल में बंद हो ना हो, इररिस्पेक्टिव ऑफ दैट, अगर आपका इलेक्टोरल लिस्ट में नेम नहीं है उस टाइम पे तो यू कांट वोट, राइट। तो ये वाला स्टेटमेंट ठीक है बिल्कुल। दूसरा कह रहा है कोई व्यक्ति यदि कारावास या निर्वासन के दंडादेश के अधीन है या पुलिस की विधिपूर्ण अभिरक्षा में है तो निर्वाचन में मत नहीं देगा, राइट, ये तो हम पढ़ ही रहे हैं, ठीक है, 62(5। फिर कह रहा है इसे उस व्यक्ति पर लागू नहीं किया जाएगा जो उस समय लागू किसी कानून के तहत निवारक निरोध के तहत अधीन है। निवारक निरोध मतलब डिटेंशन, तो ये हमने पढ़ा भाई डिटेंशन तो एक एक्सेप्शन हो जाता है, इस पे तो लागू होता ही नहीं है, तो ये बात सही है कि वो देखिए उस पर ये लागू नहीं होता है। ठीक बात हो गई। तो पूछ रहा है कौन सा सही है, 1 2 3 तीनों ठीक है, तो डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ओके, अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की ओर। क्या है next topic? Horn of Africa में चीन के हस्तक्षेप। एक बहुत अच्छा आर्टिकल आया था, उस आर्टिकल में देखिए, अ, किस बारे में था कि जो China's intervention in the Horn of Africa, इसमें बताया गया था is Beijing moving away from its policy of non intervention in Africa, how are different African states reacting to these developments. ठीक है, इसको लेकर इन्होंने बातचीत की थी। तो आइए, काफ़ी इंटरेस्टिंग, अ, जानकारियाँ आपको मिलेगी, याद रखने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि जब इंटरनेशनल रिलेशन के क्वेश्चन आते हैं तो इसी तरह के फोर्डर पॉइंट आपको आंसर राइटिंग में हेल्प करते हैं। ठीक है, prelims में भी देखिए इस तरह के क्वेश्चंस बनकर सामने आते हैं। जैसे चीन ने पिछले एक दशक में पूरे अफ्रीका महाद्वीप में निवेश और कच्चे माल पर फोकस जो है करता रहा है। चीन ने हाल ही में क्या किया है, चीन Horn of Africa शांति, शासन और विकास सम्मेलन जो कि इथोपिया में आयोजित किया गया था, इस पर भाग लिया था और जिसका लक्ष्य था कि सुरक्षा के क्षेत्र में भूमिका निभाना। देखिए, पहले China का ये कहना था कि अफ्रीका में हम जो भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, हमारा जो फोकस है वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने पर है, वहाँ पर पीस बनाने पर है। लेकिन अब ये जो नया सम्मेलन हुआ है इसमें उन्होंने घोषित रूप से कह दिया है कि हम सिक्योरिटी के क्षेत्र में भी अपनी भूमिका निभाना चाहते हैं। मतलब China के पत्ते खुलकर सामने आ रहे हैं या पत्ते वो खोलकर दिखा रहा है कि बेसिकली सिक्योरिटी के मामले में वो अब जो है ज़्यादा से ज़्यादा एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करना चाहता है अफ्रीका में। ना सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर, शांति और ये बड़ी-बड़ी बातें, बल्कि वो सिक्योरिटी, मिलिट्री, इन सब चीज़ों में हस्तक्षेप करना चाह रहा है। एग्रेसिव China का यही तरीका ही है। पहले वो पैसा फेंकते हैं कि भैया पुल बना देंगे, सड़क बना देंगे, और फिर धीरे-धीरे वो ज़मीन हथियाते हैं और फिर कहते हैं यहाँ पर अब मिलिट्री वाला काम होगा। ठीक बात है।
तो देखिए इथोपिया में आयोजित ये सम्मेलन था, उसमें हॉर्न के निम्नलिखित देशों के जो विदेश मंत्रालय थे उन्होंने भागीदारी की थी। Kenya, Djibouti, Ethiopia, Sudan, Somalia, दक्षिण सूडान और युगांडा। अब देखिए आपको शायद पता हो जो Horn of Africa है उसमें कौन-कौन से कंट्रीज आते हैं, तो इथोपिया, इरिट्रिया, सोमालिया और आपका जिबूती शामिल है। लेकिन मैंने बताया काफ़ी सारे लोगों का नाम, काफ़ी सारी कंट्रीज का नाम। तो देखिए होता क्या है, इसका जब एक्सटेंडेड Horn of Africa माना जाता है कि भाई हम विस्तार वाला मान रहे हैं, तो ये वाले सारे कंट्रीज भी उसमें शामिल कर लिए जाते हैं। आगे जब मैप में आपको पढ़ाऊंगी थोड़ा और समझाऊंगी। अब देखिए एक मंच है, चीन अफ्रीका सहयोग मंच, जिसको FOCAC भी कहते हैं, इसके बारे में थोड़ा सा आपको पता हो, ठीक है। तो देखिए हॉर्न के ढांचागत और सामाजिक विकास में चीन की भूमिका को बढ़ावा देने के लिए इसको स्थापित किया गया था। 2021 का जिसका फोरम था, हॉर्न के पूरे क्षेत्र में भाग लिया था, ठीक है। 2021 में जो भी इनका कॉन्फ्रेंस, जो भी शिखर सम्मेलन हुआ होगा, उसमें पूरे हॉर्न के क्षेत्र ने भाग लिया था। चार प्रस्ताव अपनाए गए थे। पहला कौन सा, एक डकार एक्शन प्लान्स, वो वाले डकार नहीं जो खाने के बाद आती है, ठीक है। एक डकार एक्शन प्लान्स, एक China अफ्रीका कॉपरेशन विजन आपका 2035, जलवायु परिवर्तन पर चीन अफ्रीका घोषणा और FOCAC के आठवें मंत्री स्तरीय सम्मेलन की घोषणा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। इसमें से जो डकार एक्शन प्लान है, you should remember it, क्योंकि कई बार एग्जाम में वो पूछ लेते हैं कि डकार एक्शन प्लान किस चीज़ से संबंधित है। तो आपको पता हो China और अफ्रीका ने जो उनका FOCAC है इसके दौरान इसको अपनाया था और बेसिकली अफ्रीका में चीन की बढ़ती हुई भूमिका से ये कहीं ना कहीं संबंधित है, ठीक बात है, ये ध्यान रखिएगा। इसके बाद देखिए अफ्रीका के हॉर्न में, ठीक है, चीन के प्राथमिक हित क्या है, उसका निवेश क्या है, ये हमें थोड़ा पता हो कि आखिरकार किस तरह का कार्य जो है चीन वहां पर कर रहा है। तो देखिए चीन के हित बेसिकली चार प्रमुख क्षेत्रों से संबंधित है। ढांचागत परियोजना, इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण करना चाहता है, वित्तीय सहायता, पैसा देख, I am sorry, पैसा फेंक तमाशा देख बोलते हैं आई थिंक, कुछ वैसा ही, ठीक है। और प्राकृतिक संसाधन और समुद्री हित, ठीक है। प्राकृतिक संसाधनों से अफ्रीका बहुत परिपूर्ण है, लेकिन क्योंकि वहाँ पर टेक्नोलॉजी की, इन सब चीज़ों की कमी है, रिसोर्सेज की कमी है, तो इनका दोहन नहीं हो पाया है और चीन ने एकदम गिद्ध वाली नज़रें यहाँ पर गड़ाई हुई हैं, ठीक है। तो देखिए चीन की एक ऐतिहासिक परियोजना है जिसके द्वारा अदिस अबाबा में जो अफ्रीकी संघ मुख्यालय है इसका पूरी तरह से वित्त पोषण जो है चीन कर रहा है, लगभग 200 मिलियन डॉलर, ठीक है। चीन ने रेलवे में भी बहुत ज़्यादा उल्लेखनीय इन्वेस्टमेंट की है। अदिस जिबूती रेलवे लाइन का निर्माण China कर रहा है और जो ये भूमि से घिरा हुआ देश है, ठीक है, मैप में अगर आप देखेंगे तो इस भूमि से घिरे हुए देश को वो लाल सागर में इरिट्रिया के बंदरगाह से जोड़ती है।
Again this is a important, इसको ध्यान रखिएगा। चीन ने केन्या में मोम्बासा नैरोबी रेल लिंक में भी इन्वेस्टमेंट किया है और पहले से ही सूडान में भी वो रेलवे परियोजना पर काम कर रहा है। कितना ज़्यादा वो कनेक्टिविटी पर फोकस करते हैं ये इन चीज़ों को देखकर पता चलता है। और ये कनेक्टिविटी वो उन देशों के भले के लिए नहीं बना रहे, वो खुद को एक तरीके से बहुत ज़्यादा मूवेबिलिटी प्रदान करने के लिए इन चीज़ों को बनाते हैं। पहले इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करेंगे, बाद में अपनी मिलिट्री बेस बनाएंगे और फिर इन सारे इंफ्रास्ट्रक्चर का अपने लिए यूज़ करेंगे। और स्टार्टिंग में भी जब वो ये इंफ्रास्ट्रक्चर बनाते हैं तो अपने ही लोगों को वहाँ पर काम पे भी लगाते हैं, तो चीन के लोगों को रोजगार भी मिलता है और जो उसका इन, इन, जो भी उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया उसका अच्छा खासा रिटर्न भी वो वसूलते हैं, ठीक है। और वसूलने के उनके तरीके अपने अलग अलग हैं। अब देखिए बार बार Horn of Africa की बात हो रही है तो हमें मैप पता हो। जैसे ये अगर आप देखेंगे तो जो आपका अफ्रीका महाद्वीप है, ठीक है, उसका ये पूर्वी विस्तार है, यानी कि ईस्ट की तरफ आप कह सकते हैं ये उसका पूर्वी विस्तार पड़ता है, ठीक है, ईस्ट एंड वेस्ट, राइट। तो चलिए पूर्वी विस्तार है, इसमें कौन कौन सी इस तरह की ये शेप आती है जो इंडियन ओशियन है, ठीक है, उसमें ये पड़ता है। तो इसमें देखिए आपका इरिट्रिया, ठीक है, जिबूती, ये जिबूती इसको बोलते हैं, एक्चुअली इसकी प्रोनाउंसिएशन जिबूती है बट मुझे हैबिट हो गई है थोड़ा गलत बोलने की, तो जिबूती ध्यान रखिएगा, ठीक है। आपका इथोपिया और सोमालिया। तो बेसिकली कितनी कंट्रीज हो गई आपकी, चार कंट्रीज हो गई। लेकिन जब हम Horn of Africa के एक्सटेंडेड वर्जन की बात करते हैं तो देखिए इसके अंदर कुछ और कंट्रीज जुड़ जाती हैं, जैसे आपका सूडान, ठीक है, युगांडा, केन्या। यहाँ पर आ जाइए, ठीक है, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपका इरिट्रिया दिख रहा है, इसके बाद आपका सोमालिया दिख रहा है, ठीक है, यहाँ पे आपका जिबूती दिख रहा है, ठीक है, इसके अलावा आपका फिर इथोपिया यहाँ पर दिख रहा है, ये आप देखेंगे तो केन्या दिख रहा है, ठीक है, ये आपका सूडान है, ये साउथ सूडान है, युगांडा है, ठीक है, ये सारे के सारे क्या है, एक्सटेंडेड Horn of Africa का एक पार्ट बनाते हैं। तो आपको दो बातें पता हो, पहली तो Horn of Africa में बेसिक कंट्रीज कौन सी हैं, ठीक बात है, चार हैं। फिर दूसरी बात आपको ये पता हो एक्सटेंडेड वर्जन में कौन कौन सी कंट्री हैं, ठीक है, वो मैंने बता दिया। और इसके अलावा आपको जानकारी पता हो इसको सोमालिया प्रायद्वीप, सोमालिया पेनिनसुला भी बेसिकली बोलते हैं, राइट, इसको ध्यान रखिएगा। और ये जो कंट्रीज़ हैं ये बेसिकली इसलिए ज़्यादा आपस में कनेक्टेड है क्योंकि इनका इतिहास, इनकी संस्कृति वर्षों से एक साथ जुड़ी हुई रही है। इनके यहाँ कल्चर, इनके जो हिस्टोरिकल लिंक्स है वो कहीं ना कहीं एक है, आपस में जुड़े हुए रहे हैं, ठीक है, ये थोड़ी सी चीज़ ध्यान रखिएगा। अब इसके बाद देखिए इथोपिया में भी, ठीक है, इथोपिया में भी इनका एक सैन्य हार्डवेयर बाजार भी है, इनका किनका, चीन का, ठीक है। सोमालिया में अस्पताल, सड़क, स्कूल और स्टेडियम सहित 80 से अधिक ढांचागत परियोजनाओं का निर्माण कर रहे हैं।
जिबूती में 14 बुनियादी ढांचा परियोजनाओं को चीन के द्वारा वित्त पोषित किया जा रहा है। और इथोपिया की अगर मैं बात करूं तो चीनी निवेश के जो टॉप 5 के अफ्रीकन प्राप्त करता है उनमें से एक आता है, याद कर लीजिएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट फैक्ट है। और जिबूती तो क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि China का सैन्य अड्डा है वहाँ पर, है ना, बहुत स्ट्रैटेजिक लोकेशन पर है, ठीक है। फिर देखिए अफ्रीका में प्रमुख चीनी हित प्राकृतिक संसाधन तेल है वहाँ पर, कोयला है, इनकी उपस्थिति है, ठीक है। बीजिंग ने देखिए मोम्बासा में जो तेल टर्मिनल है उसमें 40 करोड़ डॉलर का इन्वेस्टमेंट भी किया है। तो ये इतनी सारी परियोजनाएं जो चीन के द्वारा अफ्रीका में चलाई जा रही है, मैंने आपको बता दी ताकि, अ, you will get an idea कि आखिरकार चीन की तरफ से किस कदर पैसा देकर कंट्रीज़ को अपनी साइड किया जा रहा है। अगर हम कंपेयर करें भारत का, जो कि अफ्रीका में धीरे-धीरे अपने पदचिन्ह बढ़ाने की ओर चल रहा है, तो भारत बहुत ज़्यादा पीछे है। अभी हमें बहुत ज़्यादा काम करने की जो है ज़रूरत है, ठीक बात है। तो ये ध्यान रखिएगा, कुछ कुछ जहाँ पे मैंने आपको बताया जो फैक्ट है उनको ध्यान रखिएगा। तो ये एक बेसिक क्लैरिटी अफ्रीका कॉन्टिनेंट में चीन के बारे में आपको हो जाती है। अच्छा, इस बात का हमें आंसर मिल ही गया है कि चीन के हित क्या-क्या है। पहले तो वो इंफ्रास्ट्रक्चर, ढांचागत, अ, जो आपके, अ, जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर परियोजनाएं उन पर काम करना चाहते हैं। फिर तेल और कोयला जैसे प्राकृतिक संसाधनों पर उनकी नज़र है। और इसके अलावा अफ्रीकन देशों का सपोर्ट वो अपने पास रखना चाहते हैं। और इसके अलावा वो अब तो सुरक्षा को लेकर, अ, बेसिकली घोषणा कर चुके हैं कि हम सुरक्षा के क्षेत्र में भी अब अपने जो पैर है वो पसारेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें। इसके अलावा देखिए इथोपिया में सोना, लोहा, कीमती पत्थर, रसायन, तेल और प्राकृतिक गैस जैसे जो खनिज है उनमें भी चीन रुचि रखता है। एक अन्य एरिया है, इसको भी ध्यान रखिएगा, वो समुद्री हितों से संबंधित है। तो देखिए चीन का मुख्य भूमि से बाहर चीन का पहला और एकमात्र सैन्य अड्डा जिबूती में है, मैंने बताया था। और अमेरिका ने एक अनुमान लगाया है कि चीन केन्या और तंजानिया में भी एक और सैन्य अड्डा बनाना चाहता है, जिससे इस क्षेत्र में उसकी सैन्य उपस्थिति बढ़ जाए। जितना भी अब तक हमने पढ़ा ना, फाइनली उसका पर्पस यही निकल के आता है, यही वो करना ही चाहते हैं, ठीक है। वो अपनी मिलिट्री का एक्सपेंशन करना चाहते हैं, स्ट्रैटेजिक लोकेशंस पे अपने अड्डे बनाना चाहते हैं, ताकि अगर वॉर की कंडीशन आ जाए तो उनका अपर हैंड रहे। वो उन सारे इंपॉर्टेंट सी रूट्स को अपने कंट्रोल में रखना चाहते हैं, जिनके भी द्वारा उनके ट्रेड पर, उनके आवागमन पर कोई भी प्रभाव पड़ता हो, ताकि भविष्य में कोई और उनको तकलीफ ना दे सके, ठीक बात है। तो ये हमने सारी चीज़ें पढ़ ली। अब देखिए Horn of Africa के संदर्भ में कुछ कथनों पर आपको विचार करना है। पहला है सोमालिया प्रायद्वीप के नाम से जाना जाता है, मैंने अब मैप पढ़ाते हुए आपको बताया था, ये बात ठीक है। फिर ये कह रहा है इसमें इथोपिया, इरिट्रिया, सोमालिया और जिबूती शामिल है, ये भी ठीक है, चार कंट्रीज हैं, नाम याद रखने हैं, ये भी ठीक है। कह रहा है कौन सा सही है, तो सी हमारा ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, सही बात है। चलिए अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। नेक्स्ट टॉपिक क्या है? उन्नत हल्के हेलीकॉप्टर ए एल एच, ठीक है, यानी कि Advanced Light Helicopter M K third, ठीक बात है। ये चीज़ है क्यों न्यूज़ में है? Coast guard squadron in Porbandar, the Porbandar base squadron will have advance light helicopters M K third, ठीक है, तो इसकी वजह से हम इसको पढ़ रहे हैं। आइए समझते हैं। उत्तर पश्चिमी तटरक्षक क्षेत्र को और ज़्यादा मजबूती प्रदान करने के लिए क्या किया गया है? उन्नत हल्के जो हेलीकॉप्टर है एम के थर्ड, इसके स्क्वाड्रन को, इसके एक बेड़े को गुजरात पोरबंदर में जो भारतीय तट रक्षक बल है, इंडियन कोस्ट गार्ड है, ठीक है, उनको क्या है अभी कमीशन किया गया, मतलब उनको सौंपा गया। कमीशन डिफेंस लैंग्वेज में जो मतलब होता है वो होता है सौंपना, दे देना, ठीक बात है। ये जो हेली हल्के हेलीकॉप्टर हैं उनमें वो सारी विशेषताएं हैं जो पहले नौसेना के भारी मल्टी रोल हेलीकॉप्टरों में होती थी। भाई पहले इन्हीं सारे काम को करने के लिए उनके पास बहुत हैवी हेलीकॉप्टर्स थे, उन सारी विशेषताओं को अभी भी रखा गया है, बट हेलीकॉप्टर अब हल्के हैं जिसकी वजह से वो ज़्यादा ऊंची उड़ान भर सकते हैं और ज़्यादा एफिशिएंटली ऑपरेट कर सकते हैं, ठीक है। इनका जो इस्तेमाल होता है मेनली वो जो समुद्री क्षेत्र है वहाँ पर निगरानी करने के लिए और तटीय सुरक्षा के लिए किया जाता है, ठीक है, इसको ध्यान रखना है। केंद्र सरकार ने चरणबद्ध तरीके से कम से कम तेरह H A L M K third helicopter को, अ, इंडियन कोस्टल गार्ड में शामिल करने की योजना बनाई है। इनमें से चार जो है पोरबंदर में तैनात होंगे, ठीक है। अब देखिए, अब एच ए एल का मतलब क्या हुआ, इनको कौन बना रहा है? Hindustan aeronautics limited. H A L के द्वारा स्वदेशी रूप से इंडिजिनसली ये तैयार किए गए हैं। बहुत सारे अत्याधुनिक उपकरण जो हैं उनसे लैस हैं, जैसे उन्नत रडार है इनके पास, इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सेंसर है, पावर इंजन है, पूर्ण ग्लास वाला कॉकपिट है, दिखने में बहुत बेटर रहता है, उच्च तीव्रता वाली सर्च लाइट है, यानी कि जो खोज करने वाली लाइट होती है उसकी बहुत बेहतर आप कह सकते हैं कैपेसिटी है, उन्नत संचार प्रणाली है, कम्युनिकेशन करने के लिए बढ़िया है, स्वचालित पहचान प्रणाली है, आइडेंटिफिकेशन के लिए टेक्नोलॉजी है, खोज और बचाव होमर भी इसके अंदर शामिल है, ठीक है। बहुत ज़्यादा याद करने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट आपको एक आइडिया हो कि इन हेलीकॉप्टर्स में क्या-क्या नई-नई चीज़ें हैं। देखिए, ये हेलीकॉप्टर कोची स्थित नौसेना के भौतिक और समुद्र विज्ञान प्रयोगशाला के द्वारा विकसित जो लो फ्रिक्वेंसी डोंकिंग सोनार है उससे भी लेस है। इसको थोड़ा सा याद कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि एक पर्टिकुलर, अ, प्रयोगशाला के द्वारा कुछ पर्टिकुलर चीज़ बनाई गई है जो इन हेलीकॉप्टरों में शामिल की गई है, ठीक है। इनकी विशेषता क्या है? समुद्र में ये टोह ले सकते हैं, खोज कर सकते हैं और ऐसा ये दिन और रात दोनों टाइम में कर सकते हैं, सभी प्रकार के मौसम में कर सकते हैं, ठीक है। इनकी विस्तारित रेंज है जिनको खोज और बचाव करने में सक्षम बनाती है, ठीक बात है।
अगर इन पे भारी मशीन गन लगा दें, बेसिक हेलीकॉप्टर अगर रहेगा तब तो खोज और बचाव का काम कर ही रहा है, लेकिन अगर भारी मशीन गन लगा दें तो एक आक्रामक वंश भी बन सकते हैं। इसके अलावा वेरी इंटरेस्टिंगली ये एक गहन चिकित्सा देखभाल इकाई आईसीयू की भूमिका भी निभा सकते हैं। इस हेलीकॉप्टर को अगर लोग घायल हो गए हैं, उनको तत्कालीन मेडिकल ट्रीटमेंट की आवश्यकता है, तो ये उसके लिए भी यूज़ हो सकते हैं। वेरी इंटरेस्टिंग फैक्ट, तो याद रखिएगा। यानी कि गंभीर रूप से बीमार जो मरीज हैं उनको एयरलिफ्ट करने के लिए इन हेलीकॉप्टरों में एक रिमूवेबल मेडिकल आईसीयू लगाया गया है, जो A L H M K three की एक बड़ी विशेषता है। इस प्रणाली को एयरक्राफ्ट में जो विद्युत आपूर्ति है उस पर ऑपरेट किया जाता है। चार घंटे का बैटरी बैकअप भी है। हेलीकॉप्टर में दो तीन उपकरण लगाकर इसे एक एयर एम्बुलेंस में भी बदला जा सकता है। भाई एयर एम्बुलेंस के रूप में भी ये काम करता है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा, राइट। तो ये इसकी कुछ विशेषताएं हो गई। अब जब आपने इतना पढ़ लिया है तो क्यों ना क्वेश्चन भी सॉल्व कर लिया जाए। तो देखते हैं एम के थर्ड हेलीकॉप्टर के संदर्भ में कुछ कथनों पर विचार कीजिए। ये हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा स्वदेशी रूप से निर्मित किया गया है, बिल्कुल सही बात, ये तो हमने याद कर ही लिया है। फिर कह रहा है इसमें इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सेंसर, पूर्ण ग्लास कॉकपिट और एक स्वचालित पहचान प्रणाली इससे लेस है, ये भी ठीक है, हमने अभी पढ़ा। और ये किसी भी समय खोज और बचाव कार्य करने में सक्षम है, ये तो इसका मेन पर्पस ही, तो ये भी क्या है, ठीक हो जाएगा। देखिए ये इस तरह के क्वेश्चन इस तरह के स्टेटमेंट के साथ इसलिए प्रिपेयर किए जाते हैं ताकि जब आप रिवाइज करें तो खाली प्रश्न को देखकर ही आपको वो टॉपिक रिवाइज हो जाए, क्योंकि तीन स्टेटमेंट में उसका जो मेन फीचर है वो आपको बता दिया गया है, ठीक है। तो पूछा गया है कौन सा सही है, वन टू थ्री दोनों ठीक है, तो डी जो है इसका आंसर हो जाएगा, राइट। अब हम बात करते हैं अपने फोर्थ टॉपिक की। छोटा सा टॉपिक है, समझ में आ जाएगा, इजी हो जाएगा। क्या है देखिए, buyer to deduct TDS on peer to peer VDA deals, ऐसे कुछ जो है इनकम टैक्स की तरफ से आप कह सकते हैं निर्देश दिए गए हैं, जिसकी वजह से हमें पता हो कि आखिर tax deduction at source TDS ये होता क्या है, ठीक है। देखिए जब आप किसी कंपनी के लिए काम करते हैं बट आप उनके परमानेंट परमानेंट एम्प्लॉय नहीं है, मान लीजिए आपने उनके लिए कोई बुक लिखी है, ठीक है, आपने उनके लिए कोई बुक लिखी है तो उसके लिए आपको पेमेंट करेगी कंपनी। अब क्योंकि आप उनके परमानेंट एम्प्लॉय नहीं हैं तो बेसिकली आप कंपनी की सैलरी तो पाते नहीं हैं, तो उस सैलरी पे आप इनकम टैक्स देते अगर आपको मिलती, क्योंकि आपने एक पर्टिकुलर काम किया और उस पर्टिकुलर काम के लिए आपको क्या है टैक्स देना चाहिए, क्योंकि आपको कुछ कमाई तो हुई उस काम को करके।
तो होता क्या है, जो आपको पेमेंट कर रहा है, जिस कंपनी के लिए आपने बुक लिखी है, जब वो कंपनी आपको पेमेंट करती है तो उस पेमेंट पर जितना टैक्स लगना चाहिए उतने टैक्स को वो काट कर अपने पास रख लेती है और आपको जो सैलरी मिलेगी वो टैक्स काट कर मिलेगी। इसलिए क्या नाम है, टैक्स डिडक्शन एट सोर्स नाम से डराइव कीजिए। भैया जो आपका स्रोत था वहीं पर कर की कटौती कर ली गई है। अब आपकी कंपनी आपके बिना पर वो जो उसने टैक्स कट किया है उसको सरकार को भर देगी। यही बेसिक सी चीज़ आपका टीडीएस होता है। ठीक बात है, किसी ने भी अगर कोई भी सर्विस दी है, कुछ भी काम दिया है, उस पर उसको जो कमाई हुई है उस कमाई पर उसको सरकार को टैक्स देना चाहिए। कई बार जिन जिसने आपको पैसा दिया है, जो आपको पे कर रहा है, वही आपकी जो तनख्वाह है उसमें से काट कर अपने पास रख लेता है एंड then वही जो है सरकार को पे कर देता है। आप टैक्स हटाकर जो तनख्वाह मिलती है उसको लेकर मजे से अपने घर चले जाते हैं। ठीक है, तो ये है न्यूज़ में क्या है, कानूनों का त्वरित और कुशल संग्रह हो, इसके लिए आयकर कानून ने आय सर्जन के बिंदु पर कर कटौती की एक प्रणाली शामिल की है। इस प्रणाली को स्रोत पर कर कटौती, जिसे आमतौर पर टीडीएस के रूप में जाना जाता है। बेसिक, ठीक है, इस प्रणाली के तहत कर की जो कटौती की जाती है वो आय सर्जन के मूल पर की जाती है। कहाँ? आय सर्जन के मूल पर, और भुगतानकर्ता के द्वारा कटौती की जाती है और आदाता की ओर से भुगतानकर्ता के द्वारा सरकार को फिर प्रेषित कर दिया जाता है। ये तो मैंने आपको समझाया। स्रोत पर कर कटौती का जो प्रावधान है ये आपके वेतन के लिए, ब्याज के लिए, कोई कमीशन लिया गया है, कोई ब्रोकरेज ली गई है, कोई व्यावसायिक फीस है, रॉयल्टी है, अनुबंध का कोई भुगतान किया है, इन जैसे भुगतानों पर लागू होता है। क्योंकि प्रश्न में ये भी तो पूछ सकते हैं ना कि क्या इस पर्टिकुलर चीज़ पर टीडीएस कट, कटना लागू होता है या नहीं, तो ये हमें पता हो। उन भुगतानों के संबंध में जिन पर टीडीएस के प्रावधान लागू होते हैं, अदाता उसके द्वारा किए गए भुगतान पर स्रोत पर कर कटौती कर लेता है। सेम बात रिपीट हो रही है। उसके द्वारा कटौती किए गए कर को उसे सरकार को क्रेडिट जो है जमा करना होता है। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ध्यान रख लीजिएगा। जो सावधि जमा होते हैं, सावधि जमा पर आपको जो ब्याज मिलता है उस पर टीडीएस कटता है। मान लीजिए आपने जो है बेसिकली एक लाख रुपए जो है बेसिकली आपने क्या है बैंक में सावधि जमा किए थे, बहुत ही ज़्यादा कम टैक्स आपको ब्याज जो है इस पर मिल रहा था। मान लीजिए आपको क्या है एक हज़ार रुपये का इस पर जो है ब्याज मिला। चलो थोड़ा ठीक कर देते हैं, मैं सौ रुपये बोलने वाली थी, ठीक है। एक हज़ार रुपये का आपको क्या है इस पर ब्याज मिलता है सावधि जमा पर। अब सावधि जमा पर फिर से टेन परसेंट का जो है टीडीएस कटता है।
तो इसका टेन परसेंट कितना हो जाएगा? सौ हो जाएगा। एक हज़ार में से सौ घटा देंगे तो कितने? नौ सौ रुपये बचेंगे। तो बैंक आपको करना तो चाहिए था एक हज़ार रुपये का भुगतान ब्याज के रूप में, लेकिन सिर्फ नौ सौ रुपये का भुगतान करेगा, क्योंकि सौ रुपये उसने टीडीएस के लिए काट कर रख लिए हैं। अब ये सौ रुपये भी बैंक के पास नहीं रहेंगे, वो उसके समोसे नहीं खाएंगे मानसून में, बैंक को सरकार के पास उसको जमा कराना पड़ेगा। ठीक बात है, इस तरीके से ये काम करता है। आइए अब इस पर एक सवाल देख लेते हैं। टीडीएस के संदर्भ में कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, उन पर विचार करना है। इसके तहत कर की जो कटौती होती है वो भुगतानकर्ता के द्वारा की जाती है। बिल्कुल सही बात है, जो आपको पे कर रहा है वही डिडक्ट करके रख लेता है। सावधि जमा पर ब्याज पर भी टीडीएस लागू होता है। अभी मैंने आपको बताया ये इंपॉर्टेंट है, इसको पढ़ लीजिएगा। तो पूछ रहा है कौन सा सही है, तो दोनों सही है, वन एंड टू हमारा आंसर हो जाएगा। अब हम पढ़ते हैं अपना आज का लास्ट टॉपिक, ठीक है, फिफ्थ टॉपिक, नागर विमानन सुरक्षा ब्यूरो। हालांकि मेरे को प्यास लग गई है, बट ठीक है, टॉपिक पूरा करके फिर पियेंगे। तो क्या है, देखिए दिल्ली एयरपोर्ट जो है वो रिज्यूम कर रहा है trial of full body security scanners. तो इसकी वजह से यहाँ पर जो आपका ये नागर विमानन सुरक्षा ब्यूरो है ये देखिए न्यूज़ में था। तो दिल्ली का जो इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है वो एक बार फिर से फुल बॉडी स्कैनर का परीक्षण शुरू कर रहा है। इससे पहले मार्च 2022 में एक समय सीमा दी गई थी कि हर जगह इसको अपनाया जाएगा, लेकिन वो समय सीमा तो चूक गए हैं। तो फिर से फुल बॉडी स्कैनर लागू हो एयरपोर्ट वगैरह पर, इसकी कवायद जो है शुरू की जा रही है, राइट। आइए समझते हैं। ये फुल बॉडी स्कैनर इस चीज़ में ज़्यादा बेटर होते हैं कि जो गैर धातु वस्तुएं होती हैं, नॉन मेटल कुछ थिंग्स होती हैं, उनका पता लगा सकते हैं, जिनका जो पारंपरिक डोर स्कैनर होते हैं, फ्री मेटल डिटेक्टर, उनसे जो है पता लगाना मुश्किल होता है। होता है ना, जब आप कहीं पे मॉल वगैरह में भी जाते हैं तो एक गेट से आपको गुजरना पड़ता है, तो वो इसीलिए होता है, वो स्कैन करता है आपको कि आपके पास कोई मेटल, मेटल मतलब कोई चाकू, छुरी, कोई तेज हथियार तो नहीं है। लेकिन जब ये फुल बॉडी स्कैनर लागू हो जाएंगे तो नॉन मेटल भी अगर कोई चीज़ें हैं तो उनका भी जो है आपका पता लग सकेगा, ठीक है। पता चला लड्डू छुपा के ले जा रहे हैं आप जेब में। खैर, तो देखिए नागर विमानन सुरक्षा ब्यूरो, अब ये देखिए क्योंकि इन सब चीज़ों के लिए जिम्मेदार है तो इसको हमें पढ़ना ज़रूरी है। इस ब्यूरो की स्थापना जो हुई थी वो 1976 में दरअसल इंडियन एयरलाइंस के विमान का अपहरण हो गया था और उसके बाद एक पांडे समिति की सिफारिशें जो है गवर्नमेंट को दी गई थी। उनके उपरांत 1978 में नागर विमानन महानिदेशालय के प्रकोष्ठ के रूप में की गई थी। आसान कर देते हैं। 1976 एग्जैक्ट डेट टेंथ सितंबर 1976 में एक विमान जो है अपहरण में चला गया था। तो हमारे यहाँ ज़रूरत महसूस की जाने लगी कि जो विमानन सुरक्षा है इस पर कुछ काम किया जाना चाहिए। इसके लिए पांडे समिति का गठन गठन जो है किया गया। पांडे समिति ने कुछ सिफारिशें दी, उन्होंने एक संस्था को बनाने की बात कही जो कि नागर विमानन सुरक्षा निदेशालय आपका। इस संस्था को बाकायदा बनाया गया और स्टार्टिंग में जो आपका डीजीसीए है, ठीक है, आई एम सॉरी, जो नागर विमान सुरक्षा ब्यूरो है, इसको जो आपका नागर विमानन महानिदेशालय डीजीसीए है, इसके एक आप कह सकते हैं संलग्न करके जो है इसकी शुरुआत की गई। ठीक बात है। भारत में नागर विमानन की सुरक्षा के लिए ये ब्यूरो एक रेगुलेटर के रूप में काम करता है। 1985 में फिर कनिष्क हादसा हुआ। देखिए उस टाइम पे ऑपरेशन ब्लू स्टार हुआ था। तो बेसिकली जो खालिस्तान का समर्थन करने वाले कुछ लोग थे, उन्होंने भारत से इस चीज़ का बदला लेने के लिए एक अप, जो विमान था उसमें बम विस्फोट की घटना की थी। बहुत सारे लोग मारे गए थे। इसको कनिष्क विमान हादसे के नाम से जाना जाता है। तो जब ये उन्नीस सौ पचासी में ये हादसा हुआ तो एक अप्रैल 1947 को ये जो ब्यूरो है इसको डीजीसीए से हटाकर जो हमारा नागरिक उड्डयन मंत्रालय है उसके साथ एक ऑटोनोमस बॉडी के रूप में, एक स्वतंत्र विभाग के रूप में, एक डिपार्टमेंट के रूप में बना दिया गया। पहले क्या एक सेल था, ठीक है, डीजीसीए के अंडर, लेकिन अब क्या है, अब एक स्वतंत्र विभाग बन गया है, कहाँ पर, सीधे सीधे मंत्रालय के अंदर। ठीक है, इसके काम क्या क्या है, तो जो हवाई अड्डे संचालक है, एयरलाइंस के जो ऑपरेटर्स हैं, उनके लिए जो आईसीएओ इंटरनेशनल आपका जो सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन है, उसका जो शिकागो सम्मेलन है उसमें जो एक एनेक्सर 17 उन्होंने अपनाया था, इसके अनुसार उड्डयन सुरक्षा मानक ही लागू करता है। याद कर लीजिएगा। सुरक्षा नियमों और विनियमों की मॉनिटरिंग करता है। ये सुनिश्चित करता है कि सुरक्षा नियंत्रण लागू करने वाले जो व्यक्ति हैं वो उपयुक्त रूप से ट्रेन हो, अपने कामों को पूरा करने के लिए उनमें बाकायदा कैपेबिलिटीज़ हो। ठीक है, विमानन सुरक्षा से संबंधित जो सब्जेक्ट्स होते हैं उनको ये समन्वय करने का, उनको विनियमन करने का, उनको रेगुलेट करने का काम करता है। बेसिकली सेफ्टी जो आपकी एविएशन की है उससे ये संबंधित है। ये कीवर्ड बस ध्यान रख लीजिएगा। ठीक बात है, ये समझ गए। इसके अलावा देखिए आकस्मिक जांच वगैरह करते हैं ये, प्रचालित तत्परता वगैरह कैसी है, इन सब चीज़ों को जांच करने के लिए मॉक अभ्यास वगैरह भी करवाते हैं। अब क्योंकि एक वर्ड आया था शिकागो सम्मेलन, तो ये भी हमें पता हो कि भैया जो इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन है ये क्या है। तो देखिए संयुक्त राष्ट्र की एक विशिष्ट एजेंसी है जिसकी स्थापना 1944 में अलग-अलग स्टेट्स ने मिल बैठकर बातचीत कर कर एक संधि को स्वीकारा था जिसका नाम था अंतर्राष्ट्रीय नागरिक विमानन अभिसमय। इसके द्वारा, जिसको शिकागो कन्वेंशन के नाम से भी जाना जाता है, के, के टाइम पर जो है की गई थी। और ये बेसिकली आपका जो नागर विमानन है उसके संचालन और प्रशासन के प्रबंधन के लिए की गई थी। यानी कि एक तो है आपका इंडिया में, एक है इंटरनेशनल लेवल पर। इंटरनेशनल लेवल वाला आपका कौन सा? इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन। उसकी जो स्थापना हुई थी वो शिकागो कन्वेंशन के तहत हुई थी 1944 में। अभी वो यूनाइटेड नेशन की एक विशिष्ट जो है बॉडी है और ये बेसिकली जो आपका सिविल एविएशन है उसकी सेफ्टी के लिए नियम कायदे कानून बनाती है, जिनको फिर बाकी देश के जो सिविल अथॉरिटीज़ हैं वो मानती हैं। जैसे हमारे यहाँ जो हमारा सुरक्षा ब्यूरो है वो बेसिकली इसका जो एनेक्सर 17 है उसको लेकर काम करता है। ठीक है, बहुत बेसिक चीज़ है। तो चलिए यहाँ पर हमारा ये टॉपिक खत्म होता है। अब देखिए, अच्छा नहीं, अभी कुछ चीज़ें रहती हैं, I am sorry, पढ़ा देती हूँ मैं। क्या कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संबंधी ये जो कन्वेंशन है इस पर 7 दिसंबर 1944 को शिकागो में किए गए थे हस्ताक्षर, इसीलिए इसको शिकागो कन्वेंशन भी कहते हैं। और शिकागो कन्वेंशन ने वायु मार्ग के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय परिवहन की अनुमति देने वाले प्रमुख सिद्धांतों की स्थापना की थी। भारत भी इसके सदस्यों में से एक है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो मॉन्ट्रियल कनाडा में है। ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। अब हम इस पर एक प्रश्न देख लेते हैं। क्या कह रहा है कि जो नागर विमानन सुरक्षा ब्यूरो है इसके संबंध में दो स्टेटमेंट दी गई हैं, आपको जो है सही बताना है। ये भारत में नागर विमानन सुरक्षा के लिए एक नियामक प्राधिकरण है, सही बात है, इस बॉडी का यही उद्देश्य ही है। और इसकी जो स्थापना है वो शिकागो कन्वेंशन के तहत नागरिक उड्डयन मंत्रालय के अंतर्गत एक स्वतंत्र विभाग के रूप में की गई थी। ये स्टेटमेंट गलत है। पहली बात तो इसका शिकागो कन्वेंशन से कोई लेना देना नहीं है, वो तो इंटरनेशनल वाले का लेना देना है। दूसरी बात है, पांडे समिति की सिफारिशों के आधार पर इसको लाया गया था। अ, एक और बात ये है, मैं नंबर भूल गई कौन सी बात है, वो ये कि देखिए बेसिकली जो आपका ये पहले एक डीजीसीए के अंदर एक सेल के रूप में बनाया गया था, बाद में इसको आपका विमानन मंत्रालय के अंतर्गत एक स्वतंत्र डिपार्टमेंट के रूप में स्थापित किया गया। तो ये गलत हो जाएगा, सही पूछा है तो केवल एक सही है, तो ए हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए हमारा आज का वीडियो समाप्त होता है। इसी तरीके से हम रोज़ मिलते रहेंगे और पढ़ाई करते रहेंगे। मानसून का एंजॉय कीजिए कप चाय के साथ और खूब पढ़ाई कीजिए। मेरी पूरी टीम के तरफ से आप सभी को बहुत सारा धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद।